Hi what's up everyone, मैं हूं Nimita and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों आज मैं एक्सप्लेन करूंगी Paranormal Activity Next of Kin को, जो कि हाल ही में रिलीज हुई है और आईएमडीबी पे इसकी रेटिंग 5.2 की है। So without wasting any time let's get into the horror coaster ride of this movie. कहानी शुरू होती है मार्गरेट से, जो सैमुअल से मिलने वहां आई है, जो कि उसका बायोलॉजिकल रिलेटिव है। मार्गरेट के साथ उसका दोस्त क्रिस भी आया है, जो कैमरे में ये सब रिकॉर्ड कर रहा होता है। जिसके बाद मार्गरेट सैमुअल से मिलती है और अब दोनों इस रेस्टोरेंट में वापस आते हैं, जहां ये लोग एक डॉक्यूमेंट्री के बारे में बात कर रहे होते हैं। सैमुअल को हम लोग सैम बोलेंगे, जहां मार्गरेट सैम को बताती है कि सालों पहले उसकी फैमिली अचानक गायब हो गई थी और वो अपनी फैमिली के बारे में जानने के लिए उस गाँव में जाना चाहती है। यहाँ हमें पता लगता है कि मार्गरेट की फैमिली Amish नाम की कम्युनिटी को बिलोंग करती है और अब मार्गरेट अपनी फैमिली के बारे में जानने के लिए उस गांव में जाना चाहती है और वो इसी पे डॉक्यूमेंट्री बनाएगी। मार्गरेट के साथ क्रिस और डेल भी इस डॉक्यूमेंट्री पे काम करेंगे। डेल इनके ग्रुप में साउंड रिकॉर्डिंग का काम हैंडल करता है और क्रिस डॉक्यूमेंट्री को रिकॉर्ड करेगा जो मार्गरेट की लाइफ पे होगी। मार्गरेट क्रिस और सैम के साथ एयरपोर्ट से बाहर आती है, जहां उसे एक टैक्सी ड्राइवर मिलता है जिसका नाम है डैन। वो उन्हें लेकर उस गांव में जाता है जहां ये लोग Amish की कम्युनिटी के लोगों को देखते हैं और यहाँ ये लोग जेकब नाम के एक आदमी से मिलते हैं जो इन्हें वहाँ सुबह आने के लिए कहता है और ये लोग उस रात एक होटल में रुकते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि मार्गरेट क्रिस से बात कर रही होती है जब उसे एक आवाज़ सुनाई पड़ती है। मार्गरेट जब जाके देखती है तो उसे बाथरूम की खिड़की पे एक लड़का नजर आता है जो उनकी कार में बैठ के वहाँ आ गया था। और अब ये लोग उस बच्चे को जेकब के पास लेके जाते हैं और जेकब उन्हें अपने घर में रहने की परमिशन दे देता है। अगले दिन ये लोग सैम के साथ वर्कशॉप जाते हैं जहाँ पे लोग 200 सालों से काम कर रहे हैं। जिसके बाद ये लोग एक तबेले में जाते हैं जहाँ डेल पिग्स की आवाज़ को रिकॉर्ड करता है और उनका वीडियो बना लेता है। मार्गरेट यहाँ फोटो खींच रही होती है, तभी क्रिस मार्गरेट को गिरने से बचा लेता है क्योंकि वो नीचे रखी मशीन पे गिरने वाली थी जो जानवरों के चारा काटने के लिए इस्तेमाल की जाती है। जिसके बाद ये लोग वहाँ से चले जाते हैं। अब मार्गरेट वहाँ की लड़कियों से बात करती है जहाँ वो अपनी माँ के बारे में पूछती है। यहाँ हमें पता लगता है कि मार्गरेट की माँ सारा ने अपनी कम्युनिटी को छोड़ के किसी और से शादी कर ली थी, इसलिए उनकी कम्युनिटी मार्गरेट को पसंद नहीं करती है। इसके बाद हम रात का सीन देखते हैं जब जेकब ने गांव वालों को खाने पे बुलाया था। वो खाना खाने से पहले प्रे करते हैं और यहाँ पे मार्गरेट भी थी। ये लोग खाना खा रहे होते हैं जब वहाँ वही लड़कियाँ आती हैं जिनसे मार्गरेट मिली थी। मार्गरेट उन्हें अजीब ढंग से प्रे करता हुआ देखती है। डेल कहता है कि वो जगह क्रीपीनेस से भरी है और वो वहाँ रुकना नहीं चाहता है, लेकिन मार्गरेट ऐसा नहीं सोचती है। जिसके बाद मार्गरेट के दोस्त सोने जाते हैं। अगली सुबह मार्गरेट क्रिस को बताती है कि उसने कल रात ऊपर के रूम से किसी के चलने की आवाज़ सुनी थी, लेकिन क्रिस और डेल को इसके बारे में कुछ नहीं पता था। जिसके बाद ये लोग अपनी डॉक्यूमेंट्री के लिए बच्चों की कुछ शॉट्स लेते हैं जहाँ मार्गरेट एक बच्ची के साथ बैठ के उससे बात कर रही होती है जिसने अपनी डॉल का नाम सारा रखा था, यानी मार्गरेट की माँ का नाम। वो बच्ची कहती है कि सारा वही है, लेकिन वो मार्गरेट को पसंद नहीं करती। ये कह के वो बच्ची चली जाती है। उस रात मार्गरेट को वापस आवाज़ सुनाई देती है। जब वो उस रूम में जाके देखती है तो वहाँ उसे कोई नहीं दिखता। वो रूम सारा का था, यानी कि मार्गरेट की माँ का। यहाँ मार्गरेट को अपनी माँ का लिखा एक लेटर मिलता है जिसमें लिखा था कि वो अपनी बच्ची को अपनी फैमिली से दूर ले जाएगी, जहाँ उसकी फैमिली उसकी बच्ची को ढूंढ ना पाए। वहाँ सारा को एक दरवाजा भी दिखता है। उसके अंदर जाने पे वो देखती है कि उस रूम की हालत बहुत खराब थी और वहाँ खून से कुछ पेंटिंग्स बनी थी। तभी वहाँ जेकब आता है जो उस रूम को चेक करने आया था। ये देख के मार्गरेट बेड के नीचे छिप जाती है। तभी मार्गरेट को महसूस होता है कि उस बेड पे कोई बैठा है। वो अपने कैमरे की मदद से देखने की कोशिश करती है, लेकिन बेड पे कोई नहीं था। ये देख के मार्गरेट डर जाती है और वो भागने की कोशिश करती है, लेकिन जेकब ने दरवाजा बंद कर दिया था, इसीलिए मार्गरेट दरवाजे से बाहर नहीं जा सकती थी। और अब वो उस रूम की खिड़की से बाहर जाने की कोशिश करती है, जब उसे खिड़की के शीशे में एक परछाई नजर आती है जो उसके पीछे ही खड़ी थी। लेकिन जब मार्गरेट मुड़ के देखती है तो वहाँ कोई नहीं था। ये बात मार्गरेट सुबह अपने दोस्तों को बताती है और वो फुटेज दिखाती है, लेकिन क्रिस इन सबको नहीं मानता। पर डेल को लगता है कि मार्गरेट सच कह रही है और उसे उसकी बातों पे विश्वास था। अब अपनी माँ के बारे में जानने के लिए मार्गरेट जेकब का इंटरव्यू लेती है। जेकब ही मार्गरेट का ग्रैंडफादर है, क्योंकि उस लेटर के जरिए हमें पता लगता है कि सारा की फैमिली बेलर्स फैमिली थी, यानी कि जेकब की फैमिली। अब मार्गरेट जेकब से अपनी माँ के बारे में पूछती है, जिस पे जेकब कहता है कि सारा ने कम्युनिटी के बाहर शादी कर ली थी, इसीलिए उसे सजा दी गई थी और उसे अकेला छोड़ दिया गया था। कम्युनिटी का कोई भी सारा से बात नहीं करता था। इसके बाद हम देखते हैं कि डेल ड्रोन उड़ा रहा होता है जब उसे एक चर्च दिखाई देता है और वो ये बात मार्गरेट को बताता है। अब ये लोग उस चर्च के पास आते हैं, लेकिन वो चर्च बंद था। ये लोग अंदर जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी वहाँ जेकब आ जाता है और इन्हें अंदर जाने से रोक देता है और कहता है कि वो लोग इस जगह की रिकॉर्डिंग ना करें और उनको वहाँ आने की मनाही है। इसके बाद बीच रात क्रिस को एक जानवर की आवाज़ सुनाई देती है। अभी लोग जाके पता करने की कोशिश करते हैं तो देखते हैं कि जेकब के हाथ में एक गोट का बच्चा था जिसके दो सर थे, इसीलिए वो उस गोट के बच्चे को मार देते हैं क्योंकि वो इसे अच्छा नहीं समझते हैं। इसके बाद ये लोग उस गोट के बच्चे को उसी चर्च में ले जाते हैं जहाँ पे जेकब ने जाने से मना किया था। दूसरे दिन ये लोग सैम से इस बारे में बात करते हैं, जिस पे सैम कहता है कि बेलर्स फैमिली की एक्टिविटी उन्हें इग्नोर करनी चाहिए और उन्हें डॉक्यूमेंट्री बनाने पे ध्यान देना चाहिए। अब मार्गरेट और उसके दोस्त उसी चर्च में जाते हैं जब बेलर फैमिली बाहर चली जाती है। अंदर जाके वो देखते हैं कि वहाँ सिंबल्स लगे थे और वो जगह अजीब सी थी, वो चर्च नहीं लग रही थी। वहाँ पे उन्हें एक गड्ढा भी मिलता है और अब मार्गरेट उस गड्ढे के अंदर जाती है जब उसको वहाँ क्रॉस बंधे दिखते हैं। और जब मार्गरेट उस गड्ढे के एंड तक पहुँचती है तो उसे वहाँ किसी के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है। ये देखकर वो डर जाती है और क्रिस उसे ऊपर खींच लेता है। ये देखने के बाद ये लोग यहाँ से जाने का सोचते हैं, लेकिन मौसम की वजह से कार नहीं चल रही थी, जिसके लिए क्रिस को बैटरी लेने के लिए टाउन जाना होगा। और इधर मार्गरेट को जेकब के रूम में एक लैपटॉप मिलता है, जिससे हमें पता लगता है कि जेकब मार्गरेट पे नजर रखे हुए था। वो जानता था कि मार्गरेट कहाँ रहती है और इतने सालों से वो मार्गरेट पे नजर रख रहा था।
अब रात में मार्गरेट को किसी के चलने की आवाज़ सुनाई देती है, लेकिन उसके दोस्तों को कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देती क्योंकि उन्हें नींद की गोली दी गई थी। तभी मार्गरेट पे एक ईविल एंटिटी हमला कर देती है और हम देखते हैं कि अगले दिन उसका बर्ताव अजीब हो जाता है, जिस पे डेल कहता है कि अब मार्गरेट एडल्ट हो गई है, उसके पीरियड स्टार्ट हो गए हैं। यहाँ हमें ये तो पता लग गया है कि बेलर्स फैमिली में कुछ तो गड़बड़ है और यहाँ हमें ये भी पता लगता है कि बेलर्स फैमिली मार्गरेट के एडल्ट होने का ही वेट कर रही थी। जब मार्गरेट के दोस्त कार की बैटरी लेने के लिए टाउन जाते हैं तो एक आदमी से उन्हें पता लगता है कि बेलर्स फैमिली Amish ग्रुप के लोगों को बिलोंग नहीं करती। वह आदमी मार्गरेट के लोगों को बेलर फैमिली से दूर रहने के लिए कहता है। ये लोग जब बैटरी लेके वापस घर आते हैं तो देखते हैं कि वहाँ सैम और बच्चे थे, बाकी लोग नहीं थे। ये देख के क्रिस समझ जाता है कि मार्गरेट की जान खतरे में है और अब वो उस चर्च में जाता है ताकि वो मार्गरेट को बचा सके। चर्च पहुंच के क्रिस को जेकब मिलता है और इन दोनों में लड़ाई हो जाती है। तभी जेकब उस चर्च के गड्ढे में गिर जाता है और उसकी मौत हो जाती है। अब क्रिस मार्गरेट को बचाने के लिए उस गड्ढे में जाता है तो देखता है कि मार्गरेट जमीन पे लेटी है और जेकब की बहन लिवाना उस पर रिचुअल कर रही होती है, लेकिन क्रिस उस रिचुअल को बीच में ही रोक देता है, जिससे चीजें बिगड़ने वाली हैं। यहाँ हमें पता लगता है कि लिवाना दरअसल एक डीमन को मार्गरेट की बॉडी में बुला रही थी, क्योंकि वो डीमन बॉडी बदलता हुआ आया है और जिस बॉडी में इस वक्त वो है वो कमजोर हो गई है, इसीलिए उसे नई बॉडी की जरूरत है, जिससे ये लोग उस डीमन को दूसरी बॉडी में ट्रांसफर कर सकते हैं, क्योंकि इन लोगों ने अगर ऐसा नहीं किया तो वो डीमन आज़ाद हो जाएगा। तभी वहाँ हम एक औरत को देखते हैं जो बहुत डरावनी दिख रही होती है और अब वो इन लोगों को मारने के लिए इनकी तरफ बढ़ती है और इस औरत की बॉडी पे डीमन ने कब्जा किया हुआ था, यानी इस वक्त वो डीमन इसी औरत की बॉडी के अंदर है। वो औरत लिवाना को मार देती है और क्रिस को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ती है, लेकिन उस औरत के पैर में चेन बंधी थी, इसीलिए वो आगे नहीं बढ़ पाती। अब डेल क्रिस और मार्गरेट को ऊपर खींच लेता है, लेकिन वो औरत भी उस गड्ढे से बाहर निकल आती है और मार्गरेट लोगों का पीछा करती है। अपनी जान बचाने के लिए लोग भागते हैं, लेकिन डेल इन लोगों से अलग हो जाता है और वो औरत डेल को मार देती है। लेकिन क्रिस और मार्गरेट अपनी जान बचा के तबेले में पहुंचते हैं, लेकिन तभी वो औरत क्रिस पे हमला कर देती है और अब मार्गरेट को मारने के लिए आगे बढ़ती है। और यहाँ एक ट्विस्ट आता है, मार्गरेट उस औरत को सारा यानी अपनी माँ का नाम लेके पुकारती है और वो औरत रुक जाती है। दरअसल वो औरत और कोई नहीं, मार्गरेट की माँ सारा है, जो अपनी बेटी को इस डीमन से बचाना चाहती थी, इसीलिए उसने अपने अंदर उस डीमन को ले लिया। लेकिन मार्गरेट उसे नीचे मशीन पे गिरा देती है। तभी सारा उसका पैर पकड़ लेती है और ऊपर आने की कोशिश करती है, लेकिन मार्गरेट जोर से उसे धक्का दे देती है और सारा नीचे मशीन पे जाके गिरती है और उसकी वहीं मौत हो जाती है। अब क्रिस और मार्गरेट कार में बैठ के भागने की कोशिश करते हैं। जब हम देखते हैं कि उस गांव के लोग अपने आप को आग लगा रहे थे और एक दूसरे को मार रहे थे, हर तरफ खून खराबा शुरू हो गया था। कुछ गांव के लोग मार्गरेट लोगों पे अटैक कर देते हैं, लेकिन वो लोग बच के निकल जाते हैं। जिसके बाद वहाँ दो ऑफिसर्स आते हैं और इस हादसे की रिपोर्ट करते हैं। जब उन्हें एक बच्चे की रोने की आवाज़ सुनाई देती है, तब एक ऑफिसर जाके देखता है तो वहाँ उसे सैम खड़ा दिखता है। वो बच्चे की रोने की आवाज़ सैम से ही आ रही थी।
और अब डीमन ने सैम की बॉडी पे कब्जा कर लिया था। वो डीमन इन दोनों ऑफिसर्स को उन्हीं की गन से मरवा देता है और पोजेस्ड सैम यानी कि डीमन कार में बैठ के वहां से चला जाता है और बस ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। अब मैं आपको बता दूं कि आखिरकार हुआ क्या। वो डीमन जो इतने सालों से बॉडी बदल रहा था वो था प्रिंस ऑफ हेल यानी कि एस्मोडियस, जिसके बारे में मैंने वीडियो बनाया है, जिसको आप ऊपर के आई बटन को प्रेस करके देख सकते हैं। एस्मोडियस को बेलर्स फैमिली कई सालों से सर्व करती आ रही है और उस गांव के लोगों पे इस डीमन ने असर डाला था, जिसकी वजह से गांव वाले एक दूसरे को मार रहे थे और वहां कत्लेआम शुरू हो गया था। ये सब रोकने के लिए इन लोगों ने वाइट विच की मदद ली, जिसने एस्मोडियस को भगवान की चुनी एक औरत की बॉडी में कैद कर दिया। और उस वाइट विच का कहना था कि औरतें किसी भी चीज़ को अपने अंदर समा सकती हैं। तब से वो डीमन एक औरत की बॉडी से दूसरी औरत की बॉडी बदल रहा है। ये सब सालों से चलता आ रहा है, लेकिन ये डीमन दूसरी औरत की बॉडी में तभी जा सकता है जब दोनों औरतों का खून का रिश्ता हो और जिस बॉडी में डीमन को भेजना है वो 16 साल से ज़्यादा उम्र की लड़की की होनी चाहिए। और मार्गरेट सारा की बेटी थी, यानी खून का रिश्ता, और मार्गरेट 16 साल से ऊपर की हो गई थी, इसलिए बेलर्स फैमिली मार्गरेट में उस डीमन को भेजना चाहती थी। इसकी हिंट हमें मूवी में ही मिलती है जब हम जेकब को ये कहते हुए सुनते हैं कि औरत की बॉडी वो होल्ड कर सकती है जो दूसरे नहीं कर सकते। ये हिंट थी कि अब बेलर्स फैमिली उस डीमन को मार्गरेट के अंदर भेजने वाली है, क्योंकि मार्गरेट ने सारा को मार डाला था, इसलिए सारा के मरने के बाद डीमन आज़ाद हो गया और उसने सैम को पोजेस कर लिया और वहां से भाग गया ताकि मार्गरेट को ढूंढ सके और उसे पोजेस कर सके, क्योंकि वो मार्गरेट के बॉडी में ज़्यादा लंबे वक्त तक रह सकता था, क्योंकि मार्गरेट और सारा का खून का रिश्ता था। हो सकता है हमें इसके आने वाले पार्ट्स में ये देखने को मिले कि इस डीमन ने कैसे मार्गरेट को ढूंढा और उसे कैसे पोजेस करके आज़ाद होगा। तो दोस्तों ये था मेरा movie explanation Paranormal Activity Next of Kin को लेके। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा। अगर आपको ये मेरा वीडियो एक्सप्लेनेशन पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाइएगा ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मैं मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए। Stay safe, keep hunting, lots of love.